हेलो एवरेंटो हेंचन यादविश्विद्धालाईदुर्ग का एक्जाम फॉर्म जो है आज चुका है एक तारिक से एक अप्रिल से 10 अप्रिल तक एक्जाम फॉर्म चलेगा तो जल्दी से जो जो फॉर्म फिलप नहीं किये तो जल्दी से कर लिजिए आज मैं इस वीडिय जो है विलम सुल के रूप में आपको देना है पड़ेगा जो की 11 से 15 तारिक तक चलेगा उसके बार भी कई बार अगर आप मिस कर जाते हैं तो 16 तारिक 16 तारिक के बीच फिर आपको मौका दिया जाएगा बट उसमें 200 रुपे लगे फिर अगर भूल आते हैं कई जो है प्रतित दीन जितने दिन आपने किया होगा उसका सोर पर इस्टा तो जितना हो सके जल्दी से इसी दस तारिक के बीच में फॉर्म फिल अप कर लेजें कोई इस्टा चार्जिस नहीं देना है और अराम से बना है वीडियो को इंट तक देखिए ताकि कोई भी मिस्टेक कैस से खश्रकबक्तुसे है क्यों से फिल पर लीजिए उसमेश को यौन से फिल-प पर जीए को बता हो है आए हूआ यह उसक gegen semester और four semester जिसमें सिमस्टर वाइस होता है वही इसमें बताएगए अभी प्रावेट का फॉंग नहीं आया हुआ है उसका भी मैं बता दूंगा कि कैसे फॉंग को फिल अप करना है इसमें जो एकाश सब्जेक्ट में फैल भी हुए रहते हैं उसका भी इसी में वहां पे शो होता है ठीक है तो जल्दी से फॉंग को फिल आप करके अपने कॉलेज महा से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं अब है सबसे इंपॉर्टेंट की कि इतना फीज लगता है फीज जो हर सेमेस्टर में जैसे की बीएड में है देखे बीएड में सेकंड सेमेस्टर का 1190 है रेगुलर वालों के लिए जो भूत्पूर है उसके लिए साथ सो पैंसट बताऊंगो पूरावेसिक से कैसे फैंटेंबाना है अब मोबाइल पीसे कैसे गुगल में सर्च करेंगे हम चंद यादा विशुविद्याले सर्च करने यहां पर आपको यहां निक करने नीचे में रहें पूरा लिख लीजे हम चंद या इतना भी लिखेंगे तो हो जाए कि कैसे आप mobile से भी feel कर सकते हैं तो यहाँ पर student पर click करेंगे student पर click करने के बाद में यहाँ पर आपका जो अपने जो यूजर ाइडी email id जो बनाए था और पास्ट सेठ के था खुओ और भूल गए तो forget कर सकते हैं आपके मोवाइल पर आ जाएगा ठीक है तो मैं यहां पर जो है लोग इन कर ले तो लोग इन होने के बाद में देखिए यहां पर बहुत सरे ओप्शन दे रहेंगे ठीक है अगर आपका एटिकटी है तो एटिकटी में कर सकते हैं या भूत पूर हैं जो मिसिंग की है उन लोग के लि आपको पूरो से और लिखे यहां प्रिषान के यहां पड़ा आपको हूए यहां को जो करना आे करना है जो मुझे से फीर आपको करने में तो मुझे जो है result online मिला हुआ है तो उसको मैं provisional के तौर पे upload करूँगा ठीक है online मुझे मिला हुआ है original तो क्या भी आया नहीं रहता थोड़ा late से आता है ठीक है तो मैं यहाँ पी क्या करता हूं प्रोविजनल सेलेक्ट करूंगा प्रोविजनल सेलेक्ट करके मैं यहाँ पर upload करूँगा यह देखेए जो result मुझे मिला था 282nd semester का सब्सक्राइब फर्स्ट सेमेस्टर के जो result है उसको मैं यहाँ पर upload करूँगा आप भी जो है online निकाली जी नहीं है तो रिजल्ट अभी भी मिल जाता है रोल नॉमर डालके एंटर कर सकते हैं ठीक है चले तो मैं इसको upload करके दिखाता हूं यहां पर तो यहां पर अप्लोड कर दिया प्रोविजनल करके तो आप देखना भी चाहते हैं सहीं है नहीं तो क्लिक भी करेंगे तो यहां पर दिख रहा है कि आपके यह रिजर्ट है आपके नाम से यह आप चेक कर देना है सहीं upload करना है क्योंकि यहीं डाकुमेंट को आपको कॉलेज में भी जमा करना है पूरे डाकुमेंट को अब सेवेस कंट्यूने करेंगे तो आपको जो भी इसमें जो डाल है अगर चेंजेस करना चाहते हैं तो कर सकते है है फोटो सिंग्नेचर को नहीं करना है तो सेवेस कंट्यूने कर लिजिए अब मोस्ट इंपोर्टेंट है यहां पर जो सेकंड से में कंपल्सरी जो पेपर है वह चार तो तीन तो यही रहता है इंटर्शिप होता है वन मन्त को वह सब आटोमेंटिक रहते इस पोई चेंज मेंज लेना चाहते हैं तो मैं एमी सेलेक्ट करनेक बाद सेव कर दिया अब आपको एक रिव्यू दे रहा है कि हाँ यह आपने इतना यह फील किया हुआ है एक बार चेक कर लिजिए को भी मिस्टेक है तो आप जो डैस्बॉर्ड में जाकर फिर से चेंजिस कर सकते हैं सब्सक्राइब कर देंगे तो यहां पर करने के लिए यहां पर दो आएगा देखे यहां पर राइट सब्सक्राइब प्रोसेस टू पर यहां पर नेम एड़ी डाल दीजिए और वेरिफाय कर लिजिए तो आपका यहां पर पूरा नेम आ जाएगा कि हां यह सच है अगर कोई मिस्टेक होगा तो नहीं दीखेगा आपका नाम देखे मेरे नाम यहां पर शो कर दिए क्लिक किया ठीक है आपके मोबाइल में पॉप अप जैसी आप payment success करेंगे देखिए यहां पर जैसी मैंने payment किया यहां पर show कर दिया कि आपका successfully होगा वेट करना है यह 5 मिनेट के अंदर में पूरा process करना रहता है ठीक है तो जैसी होगा automatically payment success होने के बाद में यह success show हो जाएगा थोड़ा सा हम वेट करेंगे जैसे success हो को कुछ इस तरह rate करके आगे बढ़ देखिए success यह आगे transaction ID ठीक है बहुत easy है अब यह पूरा अच्छा है तो आप इसको इसको सॉट रख सकते हैं यह वहां पर show हो जाएगा क्योंकि यहां पर जो reference ID आता है ना वह important होते है कही बार क्या स्टेटर सक्सेस हो नहीं होता payment कर जा रहे था तो problem करते कही बार देखिए मेरा payment हो गया successfully प्रिंट का option दे दिया आप यहां पर तो प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो यह आपको फॉर्म आगे जो कि एक student copy होते हैं कि यूश्टी कॉपी इस्टुडिन कॉपी आप अपने पास रखना है यूश्टी कॉपी में सारे certificate दस वी बार वी college जाती निवास और जो फॉर्म फिलप की हैं वो और चाहे तो जो अपको मिला था वह भी सांट में रख लीजे क्योंकि कभी-कभी यह मंगता ही है सब को यूश्टी भेजना रहता है ठीक है और सबसे इंपोर्टेंट है आपने जो मार्शिट अप्लोट की है न वो उसको अटेज करके college में जमा कर दीजिए एक्जाम फर्म के साथ ठीक है तो यहां से आप कभी भी anytime डाउनलोड कर सकते हैं प्रिंट कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जरू सस्काइब कीजिए ओके